हेलो एवरीवन, तो मेरे चैनल terrace garden work में आप सभी का फिर से स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम जान-, जानेंगे haworthia limifolia के बारे में। और ये जो एलोवेरा है ये एक ज़ेब्रा एलो की फैमिली में आता है। haworthia के काफ़ी सारे स्पेसीज हैं, ये उनमें से एक है। और इसका अगर मैं नेटिव की क-, बात कहूँ तो ये, अ, साउदर्न अफ्रीकन पार्ट से बिलोंग करता है। मेरे पास ये एक साल हो गया है अभी है, और इसमें एक फ्लावरिंग अभी होने वाली है इसकी। शायद कैमरा में थोड़ा सा ब्लर आ रहा हो। ये दिखने में काफ़ी खूबसूरत दिखता है। इसके अगर मार्केट प्राइस की बात की जाए तो ये सौ रुपये से लेके तीन सौ रुपये तक आपको मार्केट में या नर्सरी में मिल जाएगा। ये इंडोर और आउटडोर दोनों चीज़, अ, तरह के एनवायरनमेंट में सस्टेन करता है। अगर इसकी सस्टेनेबिलिटी की बात करी जाए तो मैंने ऐसा ही एक एलोवेरा मेरे पास है सेकेंडरी, जिसको मैंने कुछ care नहीं किया था, दो महीनों से ऐसी जगह रखा जहाँ पे इसको पानी भी नहीं मिल रहा था, फिर भी ये सस्टेन कर गया। इसके बारे में, बारे में मैं कुछ देर बाद बताता ही हूँ। और ये दिखने में काफ़ी खूबसूरत था। ये इसका अल्टीमेट फॉर्म है, ये इतना ग्रो होगा, इससे ज़्यादा ये ग्रो नहीं होता। जो इसके पुराने वाली पत्तियाँ होती हैं वो काली पड़ के और फिर, अ, मतलब खरा, ख़राब हो जाती है और नई पत्तियों को फिर बढ़ने के लिए जगह मिलती है। इसकी अगर लाइफ स्पैन की बात करी जाए तो ये पचास साल तक, अ, मतलब, अ, लाइफ स्पैन है इसकी। और इस पचास साल में ये हर साल आपको दो से तीन पप्स एवरी ईयर आपको देगा या उससे भी ज़्यादा। इसकी propagation सीड्स और, अ, पप्स से भी होती है। इसके कुछ पप्स निकल चुके हैं, अगर मैं दिखाना चाहूँ कहीं इस कैमरा में दिखे तो ये उसके पप्स हैं। ये थोड़े बड़े होने के बाद इनको भी मैं इस मदर प्लांट से अलग करूँगा।
अब जो मेरे पास एक दूसरा जो एलो मैंने रखा है यहाँ पे, मैं उसकी बात करता हूँ। ये मैंने दो महीनों तक ऐसा रखा था जहाँ पे इसको ना पानी मिल रहा था ना कुछ, और इसको ना रूट्स भी रूट्स भी नहीं थे तब जब मैंने इसको कहीं रखा था। काफ़ी केयरलेसली रखा था, फिर भी ये इतने अच्छे से ग्रो कर रहा है। मैंने दोनों ही एक साथ ही लाए थे। अगर साइज़ की बात करूँ इन दोनों की तो थोड़ा सा डिफरेंस इसीलिए है कि इसको पानी ज़्यादा मिल रहा था जहाँ पे मैंने इसको रखा था, एक सेमी पार्शियल सनलाइट वाले एरिया में, और इसको फुल सनलाइट में रखा था और पानी बिल्कुल नहीं दिया था, फिर भी ये ग्रो कर चुका है। आप इसके रूट्स देख सकते हैं। तो आज के वीडियो में हम ये भी जानेंगे कि इस तरह के जो प्लांट्स है, जैसे एलोज हो गए, सकुलेंट्स में ये गिना जाता है, cactus हो गए, तो इनको लगाने के लिए मिट्टी कैसी होनी चाहिए और क्या क्या आप ऐड कर सकते हैं उस मिट्टी में जो आप इसके लिए रखेंगे। जैसे कि ये है, यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने मिट्टी और बहुत सारे जो स्टीम्स के छिलके होते हैं किसी प्लांट के, वो भी डाले हैं। तो इसके लिए स्पेसिफिकली अगर मैं बात करूँ तो मैंने थोड़ी सी रेत लिए हैं, थोड़ी सी मिट्टी जिसमें मैंने इसके पहले ही राइजर्स ऐड करके रखा था पोरिसिटी के लिए। आप प्लेन इस तरह की भी मिट्टी इस तरह के एलोस के लिए डायरेक्टली यूज़ कर सकते हैं, बिना रेत डाले या बिना किसी और चीज़ के। तो ये हैं जो हमारे घर में लाल वाली ईंटें होती है, उनका भुरका, इसको मैंने क्रश करके पाउडर फॉर्म में बनाया है। और मेरे पास कुछ पत्तियां थीं उस प्लांट की जो आप देख सकते हैं, तो उसकी कुछ पत्तियां मैंने इसको क्रश किया है। मेरे पास खल है और मैंने उससे इसको क्रश किया है। तो ये सारे इंग्रेडिएंट्स हैं जो रिक्वायरमेंट इनकी इस एलो को ग्रो करने में होगी या इसको रखने में होगी। तो इसका कितना कितना प्रोपोर्शन लेना है वो हम आगे देखते हैं। अगर मैं इसके क्वांटिटी लेने की बात करूं तो आप सबसे ज़्यादा ऐसा इंग्रेडिएंट लें जो थोड़ा सा पोरस हो, जिससे soil काफ़ी ड्रेन हो। तो इस तरह का जो मेरा पास एक छोटा सा पॉट है, ये जो रेत है वो मैं आधी लूँगा यहाँ पे। उसके बाद मिट्टी, मिट्टी आपको एक फुल छोटा प्लॉट पॉट जो है आपके पास वो पूरी की पूरी लेनी है। और जो मेरे पास ये ब्रिक्स के टुकड़े थे जो मैंने क्रश किए थे, ये वाले, और इसके ऊपर जो ये पत्तियाँ हैं जो मैंने क्रश की हैं, ये आप पत्तियाँ ना भी डालें, अगर ना हो आपके पास, या इस तरह के ब्रिक ना हो, या आपके पास सैंड भी ना हो, तो भी कोई बात नहीं, आप प्लेन मिट्टी भी डाल सकते हैं, आपका पौधा नहीं मरेगा। इसको हम मिक्स कर लेते हैं अच्छे से। तो ये हमारी soil रेडी है हमारे इन सकुलेंट्स को रखने के लिए। तो इस तरह के पॉट में आप इस तरह की soil डाल सकते हैं। हालाँकि यहाँ पे एक चीज़ है, आप जो नीचे हैं इसमें जो ये ड्रेनेज होल है उसके ऊपर आप थोड़ी सी पत्तियाँ डाल सकते हैं। अगर आपके पास कोई कंकड़ पत्थर हो वो डाल सकते हैं, या कोई कपड़ा हो उससे आप ढक सकते हैं। मेरे पास उसकी रिक्वायरमेंट तो नहीं है कि ऐसा मैं कुछ डालूँ यहाँ पे, पर आप डाल सकते हैं अगर आपके पास चॉइस कम हो, मतलब इस तरह की कोई बालू ना हो, अगर सिर्फ मिट्टी हो फिर भी। तो मैं यहाँ पे अब ये दोनों जो पॉट है वो मैं भर दूँगा। तो अब इस क्या जो एलोवेरा है इसको यहाँ पे लगाया जाए। देखिए मैंने यहाँ पे पूरा पॉट भरा है। इसकी वजह ये है, जब आप पानी डालोगे और इसमें जो ये एयर है वो थोड़ी थोड़ी, मतलब ये जो मिट्टी है उससे वो एयर निकलेगी और ये थोड़ा सा दबते जाएगा अंदर। जैसे कि यहाँ पे अगर मैं आपको बताऊँ तो मैंने जब भी यहाँ पे आ, मिट्टी डाली थी, मैंने इस तरह से फूल भरा था और अब आप देख सकते हैं कि ये कितना नीचे जा चुका है। अगर आप पहले ही इतना नीचे डालेंगे, जस्ट लाइक ये, आप इतनी ही सी मिट्टी, तो ये और नीचे चली जाती है। जैसे कि मैं एक एग्जांपल दूं, ये मेरा एक ड्रम है, इसमें मैंने फुल मिट्टी भरी थी और आप देख सकते हैं कि पत्तों के खाद के वजह से जो पत्तियां कंप्रेस होती हैं उसकी वजह से नीचे नीचे एकदम अंदर तक बैठ चुका है। तो ऐसा इसके साथ ना हो और इस तरह से मेंटेन रहे, इसके लिए आप ऐसा रख सकते हैं। और आपको इसको अगर पानी देना है अभी, अगर आप स्टार्टिंग में अभी कुछ पौधे लगा रहे हो छोटे वाले इसमें, तो पानी वाले किसी बाल्टी में इसको डालें, इसको नीचे से गीला करें और उसके बाद आप इसमें प्लांट लगा सकते हैं। जैसे कि मेरे पास ये बकेट है और इसको अगर मैंने पानी डालना हो तो मैं नीचे से डाल रहा हूँ, आप देख सकते हैं। ये थोड़ी देर में धीरे-धीरे करके जो पानी है जो अंदर से ऊपर आने लगेगा इस पॉट से। आप थोड़ी देर के लिए इसे ऐसा ही रख सकते हैं या ऊपर से भी पानी दे के इसको गीला कर सकते हैं। दोनों ऑप्शन आपके पास अवेलेबल हैं। तो ये पाँच मिनट रखने के बाद गीला हो चुका है अच्छे से। तो अब इसमें हम थोड़ी सी जगह बनाएंगे और इस वाले एलो को इसमें लगा देंगे।
इसमें ऑलरेडी आप देख सकते हैं काफ़ी सारे रूट्स आ चुके हैं। इसकी और एक बात लोगों को पसंद आती है कि इसे देखने से या इनकी देखभाल करते वक्त जो स्ट्रेस लेवल होता है अपने माइंड का, वो कम हो जाता है। और oxygen गिविंग प्लांट है, कार्बन डाइऑक्साइड एनवायरनमेंट से काफ़ी अच्छा रेशियो है इसका कार्बन डाइऑक्साइड एब्जॉर्ब करने का। बात की जाए तो ये सीड्स और पप से ही प्रोपोगेट हो सकते हैं। और इसका अगर propagation मतलब जो फ्लावर्स हैं इसकी बात करूं तो ये साल में दो बार आते हैं। अगर आप इसको पानी ज़्यादा देते हो तो जल्दी ये इस तरह से फ्लावरिंग के लिए रेडी हो जाते हैं। अब अगर आपके पास ऐसा छोटा सा कोई एलो हो, इसको ज़ेबरा एलो भी कहा जाता है, तो ये इस तरह से कोई फ्लावरिंग करने के लिए इसको एक साल तो लगेगा मैच्योरिटी आने के लिए। कई कई बार एक से दो साल भी लगते हैं। अगर आप इस तरह से कोई खाद परमानेंटली पहले ही दे चुके हो तो इसको बार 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 आपको खाद देने की ज़रूरत नहीं पड़ती। आप पानी दीजिए, फिर भी ये अच्छे से ग्रो हो जाएगा। सो, आज के वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching my video.